नमस्कार दोस्तों, astro amit चैनल में आपका स्वागत है। गिलोय एक आयुर्वेदिक औषधि है। इसे संस्कृत में गुडुची या अमृता के नाम से जाना जाता है। यह एक लता या बेल के रूप में होता है जो पेड़ों, दीवारों और गमलों आदि के सहारे ये दीवारों पर चढ़ा हुआ रहता है। आप किसी पार्क में या गार्डनों में इसे पेड़ों पर चढ़े हुए देख सकते हैं। गिलोय जिस पेड़ के ऊपर चढ़ता है उसके गुण भी इसमें समाहित हो जाते हैं। गिलोय का यह एक अद्भुत गुण है। जैसे यह नीम के पेड़ पर अगर गिलोय की बेल चढ़ी हुई है तो उस गिलोय में नीम के भी गुण आ जाते हैं। तो आइए मैं गिलोय के फ़ायदों के बारे में बताता हूँ। गिलोय को आधुनिक विज्ञान के शोधों के अनुसार अत्यंत प्रभावी और शक्तिशाली औषधि माना गया है। इसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी, एनाल्जेसिक, एंटीपायरेटिक और इम्यून बूस्टर गुण पाए जाते हैं। यह चिकनगुनिया जैसे वायरल फीवर को ठीक करने के लिए और उसके ठीक हो जाने के बाद जो रोगी को महीनों तक जोड़ों में दर्द की समस्या होती है, उस समस्या को दूर करने के लिए गिलोय एक प्रकृति द्वारा दिया गया वरदान है। गिलोय सभी प्रकार के बुखार में फ़ायदेमंद होता है, विशेष रूप से डेंगू, चिकनगुनिया, स्वाइन फ्लू, इनके बचाव, चिकित्सा और होने के बाद के साइड इफ़ेक्ट को दूर करने के लिए यह अत्यंत उपयोगी होता है। सर्दी, खांसी, जुकाम को भी दूर करता है। यह बुखार के निवारण के लिए अतिरिक्त एक बहुत अच्छी औषधि है। उसके साथ ही यह बुखार के बाद की दुर्बलता और कमजोरी को दूर करने के लिए भी उपयोग किया जाता है। गिलोय एक रसायन के रूप में काम करता है। यह शरीर में जाकर खून को साफ करता है। गिलोय हमारे रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है। गिलोय कोलेस्ट्रॉल को कम करता है और खून में ब्लड शुगर को नियंत्रित करने में सहायता देता है। गिलोय के रोज सेवन करने से चेहरे में तेज आता है और त्वचा में पड़ने वाली झुर्रियों को दूर किया जा सकता है। गिलोय त्रिदोष, त्रिदोष है, अर्थात ये सभी प्रकार के लोगों के लिए वात, कफ, पित्त आदि सभी समस्याओं को दूर करता है। सभी प्रकृति के लोगों के लिए यह फायदेमंद है। गिलोय पाचन प्रक्रिया को दुरुस्त करता है। इसके सेवन से सारी पाचन संबंधी समस्याओं को दूर किया जा सकता है। गिलोय अपने इन, इन एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटी आर्थरेटिक प्रॉपर्टी के कारण गठिया में अत्यंत फायदेमंद साबित होता है। तो आइए मैं बताता हूँ कि गिलोय का सेवन कैसे करना है। ज्वर या बुखार की समस्या में अगर आपको फीवर है तो चार पाँच इंच गिलोय के टुकड़े को एक चम्मच धनिया और एक छोटा टुकड़ा नीम की छाल के साथ भिंगा कर इसे अच्छे से उबाल कर काढ़ा बना लीजिए और बुखार के रोगी को इसका सेवन कराइए। यह बुखार के रोगों में अत्यंत फ़ायदेमंद होता है। आप चाहें तो चार पाँच इंच टुकड़े का गिलोय और दो तीन तुलसी के पत्ते और उसमें चार पाँच काली मिर्च को पीस कर उसे डालकर एक काढ़ा बनाकर भी पी सकते हैं। यह सभी प्रकार के बुखार में फ़ायदेमंद होता है। गिलोय का काढ़ा बनाकर पीने से यह सारे रोगों को दूर करता है, सभी प्रकार के ज्वर को यह दूर करता है। डेंगू में, डेंगू बुखार की समस्या में शरीर में ब्लड प्लेटलेट्स कम होने लगते हैं, उसमें गिलोय के रस के साथ आप एलोवेरा जूस, अनार का जूस और पपीते की पत्ती का रस, इनको मिलाकर अगर सेवन करेंगे तो आप देखेंगे कि दो से तीन दिन के अंदर ही आपके ब्लड प्लेटलेट्स की समस्या से आपको निजात मिल जाएगा। डायबिटीज़ में गिलोय का रस बहुत अच्छा असर दिखाता है। लगातार आप दिन में दो बार अगर गिलोय का रस पीते हैं तो कुछ ही दिन में आपको मधुमेह की समस्या से निजात मिलेगा। जोड़ों के दर्द की समस्या में गिलोय का काढ़ा अत्यंत फ़ायदेमंद होता है। गिलोय का काढ़ा जिसमें गिलोय का काढ़ा बनाकर उसमें 10 से 20 मिलीलीटर अरंडी का तेल मिलाकर अगर आप उसका सेवन करते हैं तो यह जोड़ों के दर्द के लिए रामबाण औषधि का काम करता है। अगर आपको किसी प्रकार के रक्त विकार हैं, दांत, खाज, खुजली या स्किन रोग हो गए हैं तो आप गिलोय का सेवन ज़रूर करें। यह अत्यंत फ़ायदेमंद साबित होता है, यह रक्त को साफ करता है। कब्ज़ की समस्या में गिलोय का चूर्ण गुड़ के साथ सेवन करने से यह कब्ज़ को दूर करता है। मूत्र विकारों में गिलोय का काढ़ा पेशाब संबंधी सारी समस्याओं को दूर करने की क्षमता रखता है। त्वचा से संबंधित सारे रोगों को दूर कर करता है। त्वचा को कांतिवान बनाता है, त्वचा को चमकीला और तेजस्वी बनाता है, झुर्रियों की समस्या को दूर करता है। तो आप गिलोय का सेवन करें। आप चाहें तो इसे किसी अच्छी कंपनी से पैकिंग भी खरीद सकते हैं या गिलोय के टुकड़ों को लाकर भी आप इकट्ठा करके उसका उपयोग कर सकते हैं। तो आप आयुर्वेद के नुस्खों का उपयोग करिए और स्वस्थ और सुखी रहिए। धन्यवाद।